SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula डॉट कॉम में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 8 मई 2020 का दिन है और रात के 9 बज रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे GOLD के बारे में। पिछले कुछ दिनों में GOLD के अंदर हमें एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग होते हुए दिखाई दे रही है और इसीलिए इस वीडियो का जो टाइटल है वो ये है कि GOLD Confuse है, आप मत होना। दोस्तों, जब कोई भी कमोडिटी या स्टॉक रेंज बाउंड होता है, रेंज बाउंड का मतलब क्या कि वो एक परिधि में ट्रेड करता है, उसका जो अपर लेवल और डाउन लेवल वो उसके बीच में ही ट्रेड करता रहता है। जनरली जो रेंज होती हैं वो दो तरह की होती हैं। जनरली का मतलब उससे ज्यादा होती हैं, लेकिन हम जिन्हें, जिन रेंजेस में एनालिसिस करते हैं वो दो तरह की होती हैं। एक होती है शॉर्ट टर्म रेंज और एक होती है लॉन्ग टर्म रेंज। उसके अलावा एक रेंज और होती है जो कि, जो कि हम कह सकते हैं इंट्राडे रेंज, जो हम निकालते हैं अगर इस किसी कमोडिटी या स्टॉक का हमें इंट्राडे मूवमेंट देखना हो तो। सेम चीज हमें GOLD में भी होते हुए दिखी। पिछले कुछ दिनों में GOLD ने एक शॉर्ट टर्म रेंज बनाई जिसका कल उसने ब्रेकआउट दिया और वहां से वो नेक्स्ट रेजिस्टेंस की तरफ मूव कर गया। अब इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सी short term, intraday and long term range है जिसमें GOLD अभी ट्रेड कर रहा है और अगर वो रेंज ब्रेक हो जाती है तो आगे हमें किस तरह की मूवमेंट GOLD में देखने के लिए मिल सकती है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि पिछले कुछ दिनों के जो हाईज एंड लोज हैं वो GOLD में ऊपर की तरफ, अ, 47,300 के आसपास हैं और नीचे में forty seven thou-, forty, uh, four thousand seven hundred and forty के आसपास हैं। इसी के बीच में हमें पिछले, अ, एक महीने के अंदर मेनली GOLD ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया है। मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूं और ये दिखाता हूं कि पिछले समय, मतलब अगर मैं पिछले 10 दिन की बात करूं तो GOLD में हमें किस तरह की ट्रेडिंग होते हुए दिखाई दी। इससे पहले हमने जो लास्ट वीडियो GOLD में बनाया था जब वो 47,200 पे चल रहा था, तो मैंने ये कहा था कि GOLD में अब ये करने का समय आ गया है। ये करने का मतलब उस वीडियो को अगर आपने देखा होता तो मैंने सेल एडवाइस करी थी और वो सेल एडवाइस ना सिर्फ मैंने उस वीडियो में किया था बल्कि उससे पहले भी जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने 47,253 का स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बताया था। उसके बाद अगर आप गौर करेंगे तो हमें एक अच्छी डिक्लाइन GOLD के प्राइसेस में देखने के लिए मिली।
उस डिक्लाइन का जो बॉटम बना था वो 45,000 के आसपास बना। फिर वहां से हमें एक राइज देखने के लिए मिला और उस राइज का जो टॉप था वो हमें 45, 46,900 के आसपास बनता हुआ दिखाई दिया। मतलब जो लोअर टॉप और हमें लोअर बॉटम बनता हुआ GOLD के अंदर, ये टॉप अगर इस टॉप से ये वाला टॉप लो है और इस बॉटम से ये वाला बॉटम लो है। उसके बाद जब GOLD ने जो बॉटम बनाया, जो मैं लॉन्ग टर्म ट्रेंड की बात कर रहा हूं, उसमें जो टॉप का लेवल है वो अभी भी 47,300 है और जो लोअर लेवल है GOLD का वो हमें 44,700 के आसपास आता हुआ दिखाई दिया। दोस्तों 44,700 पे GOLD ने सपोर्ट क्यों लिया, मैं आपको ये भी समझा देता हूं, दिखा देता हूं। उसकी वजह है कि अगर आप ये सपोर्ट देखेंगे, ये जो आप सपोर्ट देखेंगे डेली का, वो 44,695 7 के आसपास है। मैं एक बार फिर हाईलाइट कर दूं, जो आप डेली का सपोर्ट देखेंगे वो 44,697 के पास है और इसीलिए 44,700 को GOLD ने रिस्पेक्ट किया। इवन जब GOLD इस लेवल पे था तो हमें GOLD के अंदर ओवरबॉट पोजीशन होते हुए दिखाई दी थी। जब मैंने वो वीडियो बनाया था तो इन दोनों चीजों को कंबाइन करके भी मैंने आपको बताया था कि GOLD रेजिस्टेंस के पास है प्लस ओवरबॉट है, तो यहां से एक डिक्लाइन हमें आती हुई दिखनी चाहिए और वो डिक्लाइन बहुत फास्ट थी। लेकिन उस डिक्लाइन के अंदर भी GOLD ने जो एमा था, जो ये आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज दिख रहा होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, एमा। दोस्तों एमा पे मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा और बहुत आसान तरीके से आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। जैसे मैंने CRUDE में आप लोगों को डबल बॉटम के बारे में बताया था, बहुत छोटा वीडियो रखा मैंने, टू द पॉइंट बात करी, डबल बॉटम का मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया और CRUDE में वो डबल बॉटम बना भी, ना सिर्फ वो डबल बॉटम बना बल्कि वहां से 1300 पॉइंट का मूवमेंट आता हुआ GOLD के अंदर, ओ, सॉरी CRUDE के अंदर दिखाई दिया। इस तरह के और भी पैटर्न्स मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। डबल बॉटम क्या होता है, डबल टॉप क्या होता है, ट्रिपल बॉटम क्या होता है, ट्रिपल टॉप क्या होता है, अलग-अलग कैंडल टाइप्स कौन सी होती हैं, वो मार्केट में क्या बताती हैं, रेंज बाउंड ट्रेडिंग में आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, फॉल्स ब्रेक, ब्रेकआउट या फॉल्स ब्रेकडाउन्स क्या होते हैं। तो काफी सारी चीजें हैं जो वीडियो में आने वाले समय में आपको देखने के लिए मिलेंगी। और जो शीर्षक होगा या जो टाइटल होगा, जो सीरीज होगी, वो होगी आइए सीखते हैं। उसमें मैं एक-एक चीज सिंपल तरीके से ब्लैक बोर्ड पे आपको ड्रॉ करके समझाऊंगा और लाइव मार्केट में भी उसका एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा। लेकिन जब आप मेरे वीडियोस देखते हैं, मैं हर बार जो CRUDE में कई लोग मुझसे पूछते हैं कि जब CRUDE में आप चाहते थे कि लोग ट्रेड ना करें या लोग ट्रेड नहीं कर पा रहे थे, तो फिर CRUDE में उन वीडियोस को बनाने का औचित्य क्या था। दोस्तों, जो लर्निंग होती है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है ट्रेडिंग से, और वो वीडियोस जो बनाए गए थे वो लर्निंग के हिसाब से बनाए गए थे, ना कि ट्रेडिंग के हिसाब से। क्योंकि अगर आप सीख लें किसी कॉन्सेप्ट को तो आप उसको दूसरी जगह भी अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए लर्निंग, टेस्टिंग और उसके बाद आता है अर्निंग। तो GOLD के अंदर ये सिचुएशन आप देखेंगे कि यहां एक सपोर्ट GOLD ने लिया, यहां पर एक सपोर्ट लिया और वापस सपोर्ट से GOLD ऊपर की तरफ जा रहा है। बीच में जो रेंज बनी थी GOLD की वो ये रेंज थी और ये रेंज कंटिन्यू रही लगभग तीन दिन। ये देखिए, ये तीन कैंडल आपको दिख रही होंगी, एक दो तीन, तीन दिन ये रेंज कंटिन्यू रही। अगर मैं ब्रॉड रेंज की बात करूं, अभी तक GOLD जिस रेंज में है तो ये इसका एक ब्रॉड रेंज आएगा जिसमें कि हमें टॉप मिलेगा 46,900 का और नीचे में जो बॉटम हमें मिला है दोस्तों वो मिला है 45,000 के आसपास। आप यहां पर भी 45,000 देखेंगे, यहां पर भी 44,700 जो अल्टीमेट बॉटम था। अब ऊपर में अगर ये एक छोटा सा रेजिस्टेंस जहां पे GOLD अभी ट्रेड कर रहा है हम छोड़ दें तो फिर जो मेन रेजिस्टेंस जोन है वो हमें यहां पर आता हुआ दिखेगा। अब इस जगह पे दो सिचुएशंस हो सकती हैं। अगर GOLD वापस यहां पर आता है, यहां का मतलब 47,300 के पास आता है या 46,900 से 47,300 के पास आता है, दो चीजें हो सकती हैं। एक जो सिनेरियो है फर्स्ट, वो क्या हो सकता है? वो हो सकता है ब्रेकआउट का। उसके लिए हमें वहां पे देखना पड़ेगा कि ब्रेकआउट हो रहा है या नहीं। तो एक सिचुएशन जो हो सकती है वो हो सकती है ब्रेकआउट की, और दूसरी सिचुएशन क्या हो सकती है? दूसरी सिचुएशन हो सकती है डबल टॉप की। अब जैसे मैंने आप लोगों को डबल बॉटम सिखाया था, उसी तरह से जब ये पैटर्न कंप्लीट होगा तो मैं आप लोगों को डबल टॉप सिखाऊंगा, क्योंकि अगर GOLD में डबल टॉप कंफर्म हो गया तो फिर जो गिरावट होगी वो लंबी चौड़ी होगी। लेकिन अगर ये ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर वो कौन से फर्दर लेवल्स होंगे वो मैं ब्रेकआउट के टाइम पर आप लोगों को बताऊंगा। अगर मैं अभी आपसे बात करूं, जब चार्ट चल रहा है, जब लाइव ट्रेडिंग हो रही है, तो आप देखेंगे कि इसमें हमें एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग होते हुए ही दिखाई दे रही है। अगर पिछले कुछ दिनों की हम बात करें तो हमें बाई साइड और सेल साइड में अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज मिली हैं। तो चलिए कुछ अपॉर्चुनिटीज की बात कर लेते हैं। ये एक सेल साइड में हमें अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिली, उसके बाद आप देखेंगे ये एक बाई साइड में हमें अपॉर्चुनिटी मिली, फिर एक हमें सेल साइड में मिली। ये मैं ट्रेंड ट्रेडिंग की बात कर रहा हूं। फिर हमें एक बाई साइड में अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिली, वापस हमें एक सेल साइड में अपॉर्चुनिटी मिली और फिर ये बाई साइड की अपॉर्चुनिटी थी और अभी जो सेल आया है वो चल रहा है, लेकिन आप देखेंगे कि जो कैंडल्स हैं वो काफी बड़ी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। मतलब जो वोलेटिलिटी है शॉर्ट टाइम फ्रेम में वो बहुत ज्यादा है। इस तरह की कैंडल नॉर्मली नहीं होती हैं कि आपको इस तरह की कैंडल किसी भी कमोडिटी में बनती हुई दिखे। अगर इन कैंडल्स की बात करेंगे तो ये एक एक कैंडल तीन तीन सौ पॉइंट की है। अगर इस कैंडल का आप टॉप देखेंगे तो 46,226 का है और लो देखेंगे तो 45,798 का, मतलब सवा चार सौ पॉइंट की ये कैंडल है। इस कैंडल को आप देखेंगे तो इसका हाई 46,129 का है, लो 45,780 का है। तो इसका भी जो कैंडल साइज है वो लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट का है। और उसी तरह से अगर आप ये कैंडल देखेंगे तो 46,200 का लो है, 45,875 सॉरी 200 का हाई है, 875 का लो है। इस कैंडल का साइज भी लगभग 400 पॉइंट का है। तो तीन कैंडल लगातार चार चार सौ पॉइंट के डिफरेंस की बनी है, चार सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट के। और अभी भी जो कैंडल चल रही है उसका हाई 46,050 का है और लो 45,860 का है। 200 पॉइंट की ये भी कैंडल हो चुकी है। अब ये देखना बहुत जरूरी होगा कि जो आज के लोज हैं क्या GOLD उनको होल्ड करता है या नहीं करता है। अगर उन लोज को GOLD होल्ड नहीं करेगा तो फिर GOLD हमें वापस 46,900 की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। वहीं पे जो रेजिस्टेंस है GOLD के लिए वो अभी 40, एक टेम्पररी रेजिस्टेंस 46,480 का है। अच्छा, ये जो करेक्शन आया है, ये एक जो टेम्पररी करेक्शन है, चलिए इसको भी थोड़ा डिकोड करने की कोशिश करते हैं। आप देखेंगे कि GOLD के अंदर यहां से एक करेक्शन आता हुआ दिखा, लेकिन अगर आप जब इसको यहां पर मिलाएंगे तो आप देखेंगे कि GOLD यहां पर ओवरबॉट हो गया था। ये जो जगह है यहां पर GOLD ओवरबॉट हो गया था। अब हम एक काम करते हैं, यहां पर एक रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं और ये देखते हैं कि क्या इस लेवल पर GOLD में कोई रेजिस्टेंस रहा है प्रीवियस में। तो मैं चार्ट के टाइम फ्रेम को थोड़ा बड़ा करता हूं और आपको दिखाता हूं कि क्या प्रीवियस में इस, देखिए जब हमने ये लेवल ड्रॉ किया था तो हमने प्रीवियस में नहीं देखा था कि क्या रहा, लेकिन अगर आप जाएंगे पीछे तो आप देखेंगे कि मल्टीपल टाइम्स यहां पर GOLD ने रेजिस्टेंस लिया है। ये देखेंगे आप, ये एग्जैक्ट 385 पे इस कैंडल का हाई था और लो इस कैंडल का था 45,652 का। और अगर आप क्लोजिंग देखेंगे तो 46,255 की थी। तो अभी ये देखना होगा कि जो अगले ढाई घंटे होते हैं उसमें GOLD किस तरह से ट्रेड करता है। अगर ये लेवल डिफेंड हो जाता है तो हमें नीचे की तरफ GOLD प्राइसेस ड्राइव होते दिखेंगे, जिसका सपोर्ट लेवल निकल के आता है अभी के समय में 45,480 का।
45,480 का एक मेजर सपोर्ट GOLD के अंदर दिखाई देता है। लेकिन अगर GOLD इस जर्नी को कंटिन्यू रखता है तो फिर ऊपर में हम 46,900 तक भी GOLD को जाता हुआ देख सकते हैं। आज की क्लोजिंग अहम रहेगी। इंटरनेशनल चार्ट पे भी 1722 का स्पॉट पे रेजिस्टेंस है जिसको GOLD होल्ड कर रहा है, और अगर वो लेवल ब्रेक हो जाता है तो फिर जो रेजिस्टेंस है वो 1738 के आसपास है। तो दोनों ही तरीके से इन लेवल्स के ब्रेक होने के बाद हमें GOLD आसानी से 46,900 के आसपास जाता हुआ दिखेगा, जो उसके लिए एक मेजर हर्डल होने वाला है। तो दोस्तों ये GOLD के ऊपर मेरा व्यू था। उम्मीद करता हूं ये व्यू आपको पसंद आया होगा, लेवल्स आपको पसंद आए होंगे, क्योंकि मेरे व्यू में थोड़ा बहुत आपको ऊपर नीचे के बारे में दिख रहा होगा कि हम ऊपर के लेवल्स की भी बात कर रहे हैं और नीचे के लेवल्स की भी बात कर रहे हैं। वो इसलिए है कि कोई क्लियर मूवमेंट वन साइडेड हमें अभी GOLD में देखने के लिए नहीं मिल रही, जिसको देखकर मैं आपको ये कह सकूं कि अब GOLD पचास हजार आने वाला है या अब GOLD चालीस हजार आने वाला है। ना नीचे का घर GOLD तोड़ रहा है और ना ऊपर में हमें ब्रेकआउट GOLD दे रहा है। तो जब तक ये रेंज बनी हुई है आप शॉर्ट टाइम फ्रेम में ट्रेंड ट्रेडिंग करते रहिए, उससे अच्छा कोई तरीका नहीं है। दोस्तों इसके अलावा एक और वीडियो इस वीकेंड पे मैं आप लोगों के लिए बनाने वाला हूं और वो है रेंज बाउंड ट्रेडिंग स्ट्रेटजी। जब मार्केट ट्रेंडिंग में होती है तो पैसा कमाना आसान हो जाता है, लेकिन जब मार्केट रेंज बाउंड होती है तो उसमें हम कैसे पैसा कमा सकते हैं, इस स्ट्रेटजी के बारे में मैं आप सभी लोगों से इस वीकेंड में चर्चा करूंगा। तो मेरे वीडियो का वेट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो पोस्ट करूं वो आप लोगों को मिल जाए। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए मैं एक टेलीग्राम चैनल शुरू करने का भी प्लान कर रहा हूं, बिकॉज कई लोग कहते हैं मुझे नोटिफिकेशन नहीं मिलते, कई ऐसी न्यूज होती हैं जो मैं आप लोगों के साथ डायरेक्ट शेयर करना चाहता हूं, तो उसके लिए हम एक टेलीग्राम चैनल बनाएंगे that will be open for public, वो सभी के लिए ओपन रहेगा। जैसे ही वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है मैं कंटेंट तय कर लेता हूं कि क्या-क्या कंटेंट हम वहां पर दिखा सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आप लोगों के साथ डिस्क्रिप्शन में और वीडियो में शेयर कर दूंगा, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों इन्हीं शब्दों के साथ इस वीडियो का समापन करता हूं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मेरे साथ काम करना चाहते हैं, मेरी एल टी ई टेक्निक का हिस्सा बनना चाहते हैं, लर्न टेस्ट अर्न, सीखिए, उसको समझिए, उसको टेस्ट करिए और उसके बाद उससे पैसा कमाइए। तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं, क्या आपकी प्रॉब्लम्स हैं, कैसे मार्केट में आपने पैसा खोया, क्या कैपिटल आपके पास बची हुई है और कैसे उस कैपिटल से आप मार्केट से वापस रिकवरी करना चाहते हैं, वो आप मुझे फोन करके मुझसे बात कर सकते हैं। कभी भी आप कॉल कर सकते हैं, कभी भी अपनी परेशानी बता सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और आप सभी लोगों से आग्रह करता हूं कि मेरे साथ इस श्लोक का उच्चारण करें। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्ति, मा कश्चिद् दुख भाग भवेत्। ओम शांति शांति शांति। जय हिंद, वंदे मातरम।